इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि अगर आपको अपने लावा के Mobile phone में एक सेटिंग मिल रहा है क्विक रिस्पॉन्स का, तो आप क्विक रिस्पॉन्स सेटिंग को कैसे यूज कर सकते हैं। मतलब आप किसी को आप किसी को दोस्तों क्विक रिस्पॉन्स आप कैसे भेज सकते हैं और कब भेजना चाहिए इस और कैसे भेजना चाहिए, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो ये सेटिंग आपको मिलता है कैसे और कहाँ पर, जब आप अपने lava Mobile phone के कॉल डायलर में जाएंगे और देखिए डायलर में जाएंगे, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ क्विक रिस्पॉन्स का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए इसमें आपको यहाँ तीन चार ऑप्शन मिल जाता है, can't talk now what's going on का। तो इसका मतलब दोस्तों ये होता है अभी बात मैं नहीं कर सकता और क्या चल रहा है। दूसरा ऑप्शन है I call you back का, मतलब मैं आपको आ, बाद में फ़ोन करता हूँ। इस उसके बाद है I call you later का, मतलब मैं तुम्हें बाद में फ़ोन करता हूँ। और एक ऑप्शन है can't talk now call me later का, मतलब अभी हम बात नहीं कर सकते, क्या आप हमें बाद में कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर चार ऑप्शन मिलता है। अब दोस्तों देखिए इसका यूज कब किया जाता है या फिर इस इसको भेजा कैसे जाता है। दोस्तों देखिए तो होता क्या है कि जब भी दोस्तों किसी का कॉल आपके phone पर आता है तो इस तरीके का आपके इंटर आपके सामने इंटरफेस आ, आता होगा। अब यहाँ एक ऑप्शन मिलता है स्वाइप अप टू आंसर का, मतलब अगर आप दोस्तों ऊपर की ओर स्वाइप करेंगे फिंगर से टच करके तो कॉल रिसीव हो जाएगा, और अगर आप स्वाइप डाउन मतलब नीचे स्वाइप करेंगे तो कॉल दोस्तों हो जाएगा रिजेक्ट, मतलब कॉल कट जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर इसके अलावा आप कोने में देख सकते हैं यहाँ पर एक मैसेज का आइकन मिल रहा है। तो अगर आप दोस्तों इस मैसेज के आइकन पर दोस्तों टच करके हल्का सा फिंगर को दोस्तों ऊपर की ओर और करेंगे, मतलब कि दोस्तों जिस तरीके से आप कॉल को उठाने के लिए फिंगर को दोस्तों इस पर टच करके स्वाइप करते हैं, तो उसी तरीके से जब आप जब आप इस मैसेज वाले आइकन पर फिंगर से टच करके हल्का सा दोस्तों हल्का सा दोस्तों ऊपर की ओर जब आप स्वाइप करेंगे तो उसके बाद दोस्तों देखिए आपके सामने ये तो उसके बाद देखिए आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और वो चारों ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। अब दोस्तों देखिए क्या होगा, अगर दोस्तों आप इन चारों में से किसी भी ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यही ऑप्शन दोस्तों उसके पास दोस्तों जो है मैसेज में दोस्तों चला जाएगा और दोस्तों वो ये समझ जाएगा कि आप उसे क्या करना चाहते हैं। अगर इस पर आप क्लिक कर देंगे can't talk now what's what's going on का, तो यही मैसेज उसके पास दोस्तों चला जाएगा। या फिर I call you back का, I call you later का, can't talk now call me later का, चार में से किसी भी ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो यही मैसेज उसके पास चला जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप अपना कोई मनपसंद मनपसंद मैसेज लिखकर भेजना चाहते हैं तो उसके लिए देखिए आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलता है राइट और your own का। तो जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद दोस्तों आपका कीबोर्ड यहाँ पर ओपन हो जाएगा और दोस्तों आप कीबोर्ड से कोई कोई भी मैसेज लिखकर आप उसको सेंड कर सकते हैं। तो, तो, तो जब आप सेंड करेंगे तो वो मैसेज उसके पास दोस्तों चला जाएगा और दोस्तों आपका दोस्तों क्विक रिस्पॉन्स हो जाएगा। तो इसका यूज दोस्तों तब किया जाता है जब दोस्तों आप कोई काम में बिजी हो और आप दोस्तों उसके कॉल को रिसीव रिसीव दोस्तों नहीं करना चाहते हैं, लेकिन साथ साथ आप ये भी चाहते हैं कि हम उसको जो है एक छोटा सा एक छोटा सा मैसेज भेज दें ताकि उससे समझ आ जाए कि हम हम क्या करना चाहते हैं या फिर किस कारण कॉल रिसीव नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप दोस्तों किसी को भी क्विक रिस्पॉन्स भेज सकते हैं या क्विक रिस्पॉन्स आप दोस्तों कर सकते हैं लावा के Mobile में। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।